अस्सलाम वालेकुम, Mama & Me के चैनल पर आपको वेलकम कहते हैं। आज हम आपको सिखाने जा रहे हैं Frozen pratha की recipe, जो किसी भी ब्रांड के पराठों से कम नहीं होगा। ये पराठा एकदम माउथ मेल्टेड पराठा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट आपको इंग्रेडिएंट्स मम्मा बताएंगे।
हाँ जी, यहाँ यहाँ पे हमने लिया है एक किलो मैदा, 250 ग्राम्स घर का आम आटा, 250 ग्राम्स सूजी, 2 टीस्पून नमक, दो अंडे, हाफ कप घी, हाफ कप चीनी और टू पैकेट्स लेने हैं आपने मिल्क पाउडर। एक कप पानी में आपने चीनी हल कर लेनी है। और अब हमने मैदे के अंदर तमाम के तमाम अज्जा डाल देना है। आटा, सूजी, नमक, दो अंडे, आधा कप घी और मेल्ट की हुई शुगर। शुगर हमने इसलिए मेल्ट की थी, वो आटे के अंदर जल्दी से हल नहीं होती है, तो इसलिए थोड़ा गर्म पानी के अंदर आप इसको हल कर लें और इसको अच्छी तरीके से गूंद लें। अच्छी तरह आटा मिक्स करके रख लें और थोड़ी देर आटा आटे को रेस्ट देने के बाद आप इसके अंदर मिल्क पाउडर शामिल कर दें। मिल्क पाउडर शामिल करने के बाद आप इसको अच्छी तरीके से गूंद लें, जिस तरह घर का आम आम रोटियों के लिए जो आटा गूंदा जाता है और उसको रेस्ट करने के लिए रख दें। अच्छा जी, अब आपने इस मैदे में से छः पेड़े निकाल लेने हैं और इन पेड़ों को थोड़ा इस शक्ल में आपने ले लेना है और हर पेड़े के ऊपर आपने घी लगाते जाना है और मैदा डस्ट करते जाना है। इसी तरह ये छः रोटी, छः पेड़े आप जो है ऊपर नीचे रख के एक इसकी बड़ी सी सबसे लास्ट वाली रोटी पे आपने घी नहीं लगाना और इनको अच्छी तरीके से प्रेस करके इसको एक बड़ी रोटी की शक्ल दे लें। रोलिंग पिन से आप इसको बढ़ा लें, एक बड़ी सी रोटी की शक्ल में आ जाएगी। बड़ी सी रोटी बेलने के बाद आपने इसको अच्छी तरीके से घी लगाना है और चारों तरफ से घी लगाने के बाद आपने इसके ऊपर मैदा छिड़क देना है। अब आप अच्छी तरीके से इसको रोल कर लें, अच्छे टाइट हाथों से आप इसको रोल कर लें। बड़ा सा रोल करने के बाद आप इसको साइडों से अच्छी तरीके से प्रेस कर दें और अब इसके ऊपर आप छः निशान लगा लें। जितने के हमने पेड़े बनाए थे उतने ही पेड़े हमने इसमें से निकालने हैं। और अब आप इसके लेयर देखें, आप हर पेड़े के अंदर कितनी अच्छी लेयर आ गई हैं। आप तमाम पेड़ों को कट करके एक साइड पे रख दें और हल्का हल्का इनको प्रेस कर दें।
अब तमाम पेड़ों को आपने एक साइड पर रख के रेस्ट के लिए रख देना है, छोड़ देना है अपने, और एक पेड़ा उठाना है, उसको पराठे की शक्ल देनी है और उसको हल तवे के ऊपर हल्का हल्का दोनों साइड से सेक लेना है। अब ये पराठे फ्रीज़ करने के लिए तैयार हैं। अब आपने एक प्लेट के ऊपर एक शीट रखनी है, उसके ऊपर एक पराठा रखना है, दूसरी शीट रखनी है। इस तरह तमाम के तमाम पराठों की लेयर लगा के इसको आपने फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लेना है। और अब मैं आपको एक पराठा फ्राई करके दिखाऊंगी। इसको आप अच्छी तरीके से घी में फ्राई कर लें। आपने तमाम के तमाम पराठे घी के अंदर ही फ्राई करने हैं, क्योंकि घी के अंदर फ्राई किए हुए पराठे ज़्यादा अच्छे क्रिस्पी बनते हैं।
ये देखें, ये हमारे पराठे की फ़ाइनल लुक है। ये बहुत ज़्यादा यमी पराठा बना है, ये किसी भी ब्रांड से ज़्यादा मज़े का है। अगर आपको हमारी वीडियो ये अच्छी लगी है तो हमें लाजमी कमेंट्स में बताइएगा। इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।